हेलो फ्रेंड, मैं आर KALKA IAS academy से आपका स्वागत करता हूं। ये हमारा पंचवर्षीय योजनाओं के वीडियो चल रहे हैं जो फ्लो में। अभी इससे पहले मैंने पहली, दूसरी और तीसरी पंचवर्षीय योजना पढ़ाई, समझाया आपको। आप सब्सक्राइब कर लोगे तो सारी मिल जाएगी। आप पार्ट देख लेना, मैंने पार्ट सीक्वेंस में डाले हुए हैं। माफी चाहूंगा, पिछली पंचवर्षीय योजना में कैमरे ने साथ छोड़ दिया तो तीसरी पंचवर्षीय योजना अधूरी रह गई। मतलब अधूरी तो नहीं कहूंगा, पिचहत्तर प्रतिशत हो गई थी, पच्चीस परसेंट रह गई। तो मैं इस वीडियो में फिर से तीसरी, चौथी, पांचवी और छठवीं कवर करूंगा, ठीक है ना। और कोई नई जानकारी, तुम बोर नहीं होगे। तीसरी पंचवर्षीय रिपीट नहीं करूंगा, कुछ चीज नई ऐड कर दूंगा तो जिससे तुम्हें मजा आएगा आगे जानने में। तो शुरुआत करते हैं हम तीसरी पंचवर्षीय योजना से। तो मैं सीक्वेंस डाल रहा हूं, थर्ड फाइव ईयर प्लान, तीसरी पंचवर्षीय योजना, जो कि मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं तो मैं आगे में पिछले पार्ट्स में, तो मैं थोड़ा सा फास्ट कराऊंगा इसको। देखिए, भारतीय अर्थव्यवस्था को आत्मनिर्भर और स्फूर्तिपूर्वक बनाने पर इसमें जोर दिया गया था। मतलब जो नोट्स बना रहे हैं वो बनाते चलें। जो भारत की अर्थव्यवस्था है, भारत की अर्थ, भारत की अर्थव्यवस्था स्फूर्तिवान और आत्मनिर्भर, आत्मनिर्भर एवं स्फूर्तिवान, मतलब टेक ऑफ स्टेज कहते हैं, स्वतः स्फूर्तिवान बनाने पर जोर दिया गया था। इसे कहते हैं टेक ऑफ स्टेज। क्लियर हो रहा है? तो थर्ड ईयर प्लान जो बात कर रहा हूं मैं, तो भारत की अर्थव्यवस्था आत्मनिर्भर और स्वतः स्फूर्तिवान टेक ऑफ स्टेज बनाने पर जोर दिया गया था, लेकिन यह असफल हो गई। हमने बात की थी। अब बात हो गई यह असफल हुई क्यों, इसके बहुत सारे कारण हैं, इसलिए मुझे इसको मिटाना पड़ेगा, जगह कम है, इसको मिटाना पड़ेगा। तो ये मैंने बताया था ना, शॉर्ट ट्रिक में भी बताया था, सैड, एस ए डी, इसे सैड नाम दिया था मैंने। अगर आपने, आप मेरा पहली बार देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, तीन वीडियो पीछे चले जाओ तुम्हें मिल जाएगा चैनल में। तो इसको मैंने पहले शॉर्ट ट्रिक से समझाया है, ये अब मैं विस्तृत से समझा रहा हूं। तो इसको मैंने शॉर्ट ट्रिक में नाम क्या दिया था, सैड कहा था ना, वाई सो, ये देखो फेल हो गई थी, असफल थी। अब बात आ रही है असफल हुई क्यों। पहली बात, यह असफल होने का कारण क्या है। मैंने बताया था पंचवर्षीय योजना के अध्यक्ष कौन होते हैं, प्रधानमंत्री होते हैं, है ना। तो 27 मई 1964 यानी नेहरू जी हमें छोड़कर चले गए, मतलब उनका देहांत हो गया। पहला कारण, मैं कारण बता रहा हूं, तीसरी पंचवर्षीय योजना असफल क्यों मानी जाती है। 27 मई 1964 को नेहरू जी का देहांत हो गया, मतलब हमारे प्रधानमंत्री जो अध्यक्ष थे वो छोड़कर चले गए। दूसरा कारण अगर हम देखें तो भारत चीन युद्ध हुआ, सब जानते हैं उन्नीस सौ बासठ में, और हमारी बहुत ही करारी हार हुई। तीसरा फिर आ गया हमारा जानी दुश्मन पाक, युद्ध हुआ उन्नीस सौ पैंसठ में, यह भी एक कारण रहा। मतलब पहला कारण, दूसरा कारण, तीसरा कारण, फिर कारण रहा भीषण सूखा, भीषण सूखा पड़ा भारत में अब तक का। इसका समय निर्धारित किया जाता है 1965 और छियासठ। ये तीसरा कारण रहा। एक और कारण रहा, रुपए का अवमूल्यित किया गया, रुपए को अवमूल्यित किया गया इस योजना के अंदर। समझ में आ रहा है? तो ये बेसिकली ये काफी कारण थे, इस कारण को अलग रख लें। इसकी विशेषता रही इस पंचवर्षीय योजना की, उन्नीस सौ छियासठ की बात है बेटा। ये रुपए का अवमूल्यन किया गया। अवमूल्यन जानते हो ना, रुपए की फिर से वैल्यू को आंकना। तो ये हमारे असफलता के कारण रहे। 27 मई को उन्नीस सौ चौसठ में नेहरू जी का देहांत होना, भारत चीन युद्ध होना बासठ में, भारत पाक युद्ध होना उन्नीस सौ पैंसठ में, भीषण सूखा पड़ना अब तक के 100 साल का सबसे बड़ा सूखा पड़ा उन्नीस सौ पैंसठ और छियासठ में, फिर मुद्रा का अवमूल्यन हो। तो ये कारण जो फंसे ना, तो ये पंचवर्षीय योजना पूरी की पूरी फंस गई। अब इस पंचवर्षीय योजना में क्या-क्या हुआ, यह जानना बहुत जरूरी है। तो मैं इसे मिटा देता हूं। आप देख रहे हो जगह बहुत कम है, नहीं तो मैं लिखा रहने देता। उम्मीद करता हूं तुम, अ, रिप्ले करके इस वीडियो को फिर से नोट्स बना सकते हो। अच्छा, अब इसमें हुआ क्या क्या, ध्यान रखना। सारे उद्योग सेकंड पंचवर्ष, दूसरी पंचवर्षीय योजना में नहीं खुल गए, कुछ उद्योग तीसरी पंचवर्षीय योजना में भी खोले गए। जैसे 1964 में रूस के सहयोग से कहां पे क्या खोला गया था? बोकारो में। बोकारो कहां पर है भैया? झारखंड में है, ये तो मालूम है। झारखंड, झारखंड में है या नहीं है? यहां पे Bokaro, Bokaro iron and steel industry खोली गई। समझ में आ रहा है? हैवी मैं I N D लिख देता हूं, समझ जाना। 1964 में यह आ जाता है बोकारो में। ये क्वेश्चन आया बेटा, ध्यान रखना, मैं क्वेश्चन हाईलाइट कर रहा हूं। क्वेश्चन नंबर 1, जिसे मैं प्री-, प्रीवियस वीडियो में भी हाईलाइट कर रहा था। 1964 में रूस के सही बोकारो में झारखंड में कब खोला गया? बच्चे दूसरी भी लगा के आते नहीं, ये तीसरी प-, अ, पंचवर्षीय योजना की देन रहा बोकारो का आयरन स्टील। अब एक और आ सकता है क्वेश्चन, अगर हम देखें 1964 में ही unit trust of India, unit trust of India यानी यूटीआई कहते हैं ना, यूटीआई, यूटीआई की स्थापना की गई और आईडीबीआई की भी स्थापना हुई। कब? 1964। आईडीबीआई की फुल फॉर्म सुनी है? हाँ, क्या होती है? I for industrial, D for development, B for bank, I for of India, मतलब industrial development bank of India की स्थापना की। कब हुई ये सारी स्थापना? ये स्थापना हुई 1964 में। ओके, एक और चीज अगर हम देख लें, ये क्वेश्चन आया है 1965 में एफसीआई की स्थापना हुई, ये एस्टेब्लिश हुआ एफसीआई। एफसीआई जानते हो ना, भारतीय खाद्य निगम।
Food corporation of India, ये भी बना थर्ड पंचवर्षीय योजना में। क्वेश्चन आ सकते हैं आपसे, किस पंचवर्षीय योजना में बना, कैसे हुआ। और सबसे महत्वपूर्ण कृषि, दिखाई तो दे रहा होगा आपको, कृषि कीमत आयोग, बिहार psc में यह क्वेश्चन भी आया था। कृषि कीमत आयोग जिसे हम कहते हैं A P C, agriculture price commission, ठीक है ना, कब बना, किस किस पंचवर्षीय योजना में, ये भी तीसरी पंचवर्षीय योजना में बना गया। समझ में आ रहा है? यानी ये चार उपलब्धि हैं। उन्नीस सौ चौसठ में रूस के सहयोग बोकारो में स्टील प्लांट बना, आयरन स्टील, उन्नीस सौ चौसठ में यूटीआई खुला, आईडीबीआई खुला, और उन्नीस सौ पैंसठ में एफसीआई और कृषि कीमत आयोग की स्थापना हुई। इसे आप जरूर ढंग से कर लें, ठीक है। मैं इसको थोड़ा मिटा देता हूं। अब हम थोड़ा सा और आगे कर लें। इसी पंचवर्षीय योजना में एक आध और क्वेश्चन जो बनता हो वो और लिख लें। यार हमारे, हम पढ़ा रहे हैं, सारे क्वेश्चन आने चाहिए, बस हमारा ये मानना है। तो ध्यान रखना, first five year plan, second five year plan और थर्ड पंचवर्षीय योजना, मतलब फाइव ईयर प्लान, जो भी प्लान है ये तीनों हैं। समझ में आ रहा है? सरकार ने इन्हें ट्रिकल डाउन थ्योरी का अनुसरण कहा है, ठीक है ना। ध्यान रखना, पहला, दूसरा, तीसरा, ये जो भी योजनाएँ हैं इन्हें सरकार ने ट्रिकल डाउन थ्योरी का अनुसरण किया है, ये ध्यान रखना। ट्रिकल मैं लिख देता हूं, डाउन थियरी, ये थ्योरी का अनुसरण किया कहा जाता है। क्वेश्चन आ सकता है कौन कौन सी पंचवर्षीय योजनाओं को ट्रिकल डाउन थ्योरी का अनुसरण कहा जाता है। यह आपने बहुत लोगों ने पहली बार सुन रहा है, मुझे मालूम है, शर्त लगा सकता हूं पहली बार सुन रहा हूं, क्योंकि मैं बहुत डीप जा रहा हूं। आप ऊपर वो पढ़ते हो लूसेंट पढ़ ली, उससे पर्याप्त नहीं है यार। अगर पेपर निकालना है ना तो गहराई में जाओ, चाहे वो कोई भी पेपर हो, पर्यवेक्षक हो, ias हो, कुछ भी हो। तो ट्रिकल डाउन थ्योरी किसे कहते हैं? पहली, दूसरी और तीसरी पंचवर्षीय योजना को। अब जैसा कि हम जानते हैं, मैंने पिछली पंचवर्षीय योजना में आपको डिस्कस कर लिया था कि ये फेल हो गई थी, ये अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में असमर्थ हो गई थी। तो फिर जो सरकार है उसने क्या किया, ये तो फेल हो गई, अब क्या हुआ, हमारी सरकार इस ये फेल हो गई, तो हमारी सरकार नई पंचवर्षीय योजना बनाने की स्थिति में बिल्कुल नहीं थी, ठीक है ना। तो अब क्या करें, जब भाई नई पंचवर्षीय योजना हमारे पास नहीं है, तो हमारी सरकार द्वारा तीन सालों के लिए 1966, मैंने बताया था ना, ये ये बनाई गई थी 61 टू 66 बनाई गई थी, यानी 1961 से 1966 के बीच में थी। अब हमारी सरकार पे कोई और, वो तो था नहीं, ऑप्शन नहीं था, तो हमारी सरकार ने क्या किया, 1966 टू 1969 हॉलिडे प्लान घोषित कर दिया। H O L I D A Y holiday plan घोषित कर दिया। हॉलिडे प्लान मतलब अवकाश काल। अब कोई योजना तो बना नहीं पाए थे हम, तो इसे कहा जाता है अवकाश योजना। क्या कहते हैं? अवकाश। ध्यान रखना, 1961 टू 1966 तक तो ये पंचवर्षीय चली, ये फेल हो गई, तो 1966 टू 1969 मतलब तीन वर्ष के लिए भारत सरकार द्वारा अवकाश काल की घोषणा कर दी गई। क्लियर है आप लोगों का? ओके, अब हम आगे बढ़े तो ये तो क्लियर हो गया। ये मैंने पहले भी आपको काफी समझा दिया था, इस पंचवर्षीय योजना के बारे में भी मैंने आपको बता दिया था कि इसका लक्ष्य क्या था। अगर आप बोलें तो मैं फिर बता देता हूं, साढ़े सात हजार करोड़, ये मैं पुराने इसमें बता चुका हूं मैं, साढ़े सात हजार करोड़ रुपए इसका प्रस्तावित व्यय था, खर्च हुआ था इसमें आठ हजार पांच सौ सतहत्तर करोड़ रुपया। इसका लक्ष्य रखा गया था, टारगेट ग्रोथ रखा गया था, ग्रोथ रेट जीआर पांच दशमलव छह और प्राप्त किया था टू पॉइंट सेवन टू। ये जॉन सैंडी एवं सुब्रमण्यम चक्रवर्ती मॉडल पर आधारित योजना थी। ये मैं प्रीवियस लेक्चर में डिस्क्राइब कर चुका हूं बहुत अच्छे से, इसलिए मैं इसमें नहीं करूंगा, मैंने शॉर्ट बता दिया। हो सकता है कुछ स्टूडेंट यही पहला वीडियो देख रहे हो, पहला ना देखा हो तो कुछ आइडिया हो जाए। इतना सोचा था खर्च करना, इतना खर्च हुआ, इतना टारगेट ग्रोथ रखी थी विकास दर, लेकिन इतनी प्राप्त हुई बहुत कम, आधी, इसलिए इसे असफल योजना माना जाता है। क्यों असफल हुई मैंने आपको बता दिया, क्या क्या हुआ वो भी मैंने आपको बता दिया। तो हम आगे पलायन करते हैं अब, मतलब ये 1966 से 1966 टू 1969 में हुआ क्या, मतलब इन तीन सालों में, क्योंकि कोई प्लान तो था नहीं हमारे पास, तो इनमें क्या किया, तो इसे मिटा दें हम। ओके, सो ये हमने मिटा दिया। अब आते हैं हम आगे की ओर। 1966 टू 69, इसमें एग्जैक्टली हुआ क्या? देखो, इस योजना में मतलब अवकाश काल की संध्या दी, मैंने बताया ना, हॉलिडे प्लान, अवकाश काल योजना, योजना अवकाश काल बोला गया। योजना अवकाश काल की संज्ञा दी गई नहीं गई? कोई हमारे पास योजना ही नहीं थी कि हम बना सके, हम बड़े परेशान हो गए थे, हमारी बुरी हालत हो चुकी थी। तो इसके अंदर ये क्वेश्चन आता है 1969 में नारीमन समिति, नारीमन समिति, आप ये समिति जरूर याद कर लेना। 1969 नारीमन समिति के आधार पर ये क्वेश्चन आया हुआ था, के आधार पर लीड bank योजना शुरू की गई। लीड bank योजना शुरू हुई, शुरू हुई। वहां तो दिख रहा है, मैं कैमरा घुमा देता हूं थोड़ा सा, देखिए 1969 में नारीमन समिति के आधार पर लीड bank योजना, ये क्वेश्चन आ सकता है, लीड bank योजना की शुरुआत किस समिति के आधार पे हुई? क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट आते हैं महिला पर्यवेक्षक हो या कोई भी एग्जामिनेशन हो vyapam का या psc लेवल ही क्यों हो, कौन सी समिति थी लीड bank योजना शुरू की? नारीमन समिति। तो ये क्वेश्चन ढंग से याद कर लेना, पहला क्वेश्चन बनता हुआ नजर आता है। ठीक है, फिर से आ जाते हैं लौटा के अपने कैमरे को आपकी ओर। तो ये हो गई हमारी नारीमन समिति के आधार पर लीड bank योजना शुरू की। इन तीन जो वर्ष थे, मैं समझा देता हूं, इन तीन वर्ष के दौरान पूरी तरह से नई कृषि नीति अपनाई गई। इस पे तीन का उद्देश्य क्या था? नई कृषि नीति अपनाना। क्वेश्चन आ सकता है भाई तीन साल में क्या झकमर आई? नहीं, नई न्यू एग्रीकल्चर पॉलिसी को एक्सेप्ट किया गया। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? नए उर्वरक लेके आए, सिंचाई का विस्तार किया, और इसी के चलते 1966-67 में हरित क्रांति की भारत में शुरुआत हो सकी।
समझ में आ रहा है नहीं आ रहा आप लोगों के? तो ये थी इन तीन सालों का कार्यकाल। भाई खाद्य पदार्थ बढ़ाना, सूखे की मार से बचना, वैसे ही हम मरे हुए थे, युद्ध ने मार डाला, फिर सूखे ने मार डाला, प्रकृति ने मार डाला, तो हमें कृषि के क्षेत्र में कुछ नया करना था, तो नई कृषि नीति अपनाई, ठीक है ना। इसी का मतलब परिणाम स्वरूप हरित क्रांति भारत में आई। तो 1963 क्वेश्चन आते हैं। 1969 में नारीवन समिति में लीड bank योजना की शुरुआत की गई और इसका उद्देश्य क्या था, सबसे इसमें क्या विशेषता रही इसकी तीन सालों की? दूसरा क्वेश्चन, नई कृषि नीति को अपनाना। हरित क्रांति की शुरुआत हुई नहीं हुई? अब जानते हो स्वामीनाथन, बोरलॉग, जान सब नाम सुने आपने, यही। चलिए तो अब आते हैं हम चौथी पंचवर्षीय योजना पर। उससे पहले हमें इसको मिटाना बहुत आवश्यक है। मैं आपको एक एक चीज करा रहा हूं योजनाओं का। देखो शॉर्ट ट्रिक तो मैं प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूं, E S P N, SAD, technique, E F G H, बहुत शॉर्ट में बताया था। ये लेक्चर मैंने पहले ही आपको बताया था, मैं बहुत विस्तृत रूप से पढ़ाऊंगा, कोई भी क्वेश्चन इससे बाहर ना जा सके। ये महिला परिवेक्ष छोड़ो, ias लेवल तक के बच्चों के लिए काम की चीज है। ओके फाइन, तो अब हम बात करते हैं चौथी, fourth, five, five year plan की। तो पहले हमें बहुत जानना जरूरी होता है कि भाई चौथा जो फाइव ईयर प्लान है उसमें किस मॉडल पे आधारित है। तो पहला ये किस मॉडल पे आधारित है हमारा? अशोक, अशोक रुद्र एलन मॉडल, ठीक है। अशोक रुद्र एलन मान्य मॉडल पे आधारित है ये योजना है, ठीक है। इसका समय काल क्या रहा भैया? अब आप याद करो 69 तक तो तीन साल अवकाश काल रहा, तो इसका काल क्या रहा होगा जी? भाई 69 से तो शुरू होगी, तो इसका काल रहा 1969 टू 74, 1969 टू 74 इसका समय काल रहा। इसमें जो खर्चा सोचा था, खर्चा मतलब निवेश जो सोचा था, प्रस्तावित किया गया था, सोचा था, वो था अपना पंद्रह हजार, पंद्रह हजार नौ सौ करोड़ रुपए। समझ में आ रहा है? और खर्चा हुआ कितना? हुआ मतलब वास्तविक, वास्तविक वास्तविक कितना खर्चा हुआ भैया इस पे? पांच हजार सात सौ निन्यानवे करोड़ रुपए खर्च हुआ। इतना सोचा और उतना खर्च हुआ। ये पहले बेसिक पॉइंट जानना जरूरी है हमें हर पंचवर्षीय योजना का। अब इसमें लक्षित दर कितनी रखी गई थी, टारगेट ग्रोथ कितनी थी, टारगेट ग्रोथ, लक्षित दर कितनी थी इसकी, मतलब चौथी पंचवर्षीय योजना की विकास दर डेवलपमेंट 5.7, ठीक है। लेकिन हमें प्राप्त कितनी हुई, हमें प्राप्त हुई लक्ष्य दर प्राप्त हुई 2.05, यानी आधी से भी कम। भाई समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? तीसरी में तो ठीक है भैया, इसमें तो आधी से भी कम हो गई। रखी इतनी थी 5.7 और हुई कितनी हमें 2.05%। इस योजना में जो प्राथमिकता दी गई थी, प्राथमिकता मैं यहां लिख देता हूं, प्राथमिकता वो दी गई थी कृषि पे। अभी अभी हम भुक्त भोगी बैठे थे ना भैया, सूखा पड़ा था तीसरी पंचवर्षीय योजना में। और मैं एंड लिख देता हूं छोटा सा, एंड सिंचाई, कृषि पे और सिंचाई पर इसके अंदर प्राथमिकता दी गई थी कि इसको बढ़ाना है। तो ये तो हो गए हमारे ऊपर ऊपर के वस्तुएं, मेरी बात समझ में आ रही है ना? ऊपर ऊपर की मुख्य वस्तुएं हो गई। अब हम इसमें थोड़ा सा गहराई में गोता लगाएंगे, उसके लिए हमें इसे मिटाना बहुत जरूरी है। आप डेटा तो लिख रहे हो ना, अशोक रुद्र मॉडल एंड मान्य मॉडल पर आधारित है। कृषि पे प्राथमिकता क्षेत्र क्या था, प्राथमिक, जिस पे जोर दिया गया था, जोर कृषि और सिंचाई। लक्ष्य दर रखी थी 5.7, प्राप्त की थी 2.05। खर्चा कितना हुआ था भाई, इतना सोचा था, ये सोचा था, हुआ कितना, इतना। ठीक है, इसे मिटा दें, फिर और बात करते हैं चौथी पंचवर्षीय योजना के बारे में। ओके, हम 24 घंटे आपको दे रहे हैं कि आपको बेहतर से बेहतर दे सकें। जिस समय ये वीडियो बनाई जा रही है ना, रात के 2 बज रहे हैं, कि आपको शांति से आपको बना के दी जा सके, हम भी डिस्टर्ब ना हो। सुबह हम एकेडमी में पढ़ाते हैं, रात को हम आपको बना के देते हैं। हम सोते हैं सिर्फ 3 घंटे, आपके लिए मेहनत कर रहे हैं। तो आपको थोड़ा सा हमारे लिए भी सोचना है। हमारे लिए सोचना मतलब ढंग से पढ़ाई कर लो, तुम सक्सेस हो गए तो तुम्हारे पीछे हमारी भी सफलता छुपी हुई है।
ओके, तो अब बात करते हैं चौथी पंचवर्षीय योजना की। इसका मुख्य उद्देश्य क्या था, मोटो क्या था? मोटो लिख दूँ मैं, मोटो मतलब उद्देश्य। इसका मोटो था, भैया बहुत अप डाउन हो गए थे हमारे, अप डाउन अप डाउन, पहले उठे प्रथम पंचवर्षीय में ऊपर गए, फिर नीचे आ गए, फिर उठे, फिर नीचे आ गए, फिर उठे, फिर नीचे आ गए, फिर उठे। अब उन्होंने कहा भैया अब नहीं गिरना, अब जो मिले सो अच्छा, मतलब स्थिरता के साथ, स्थिरता के साथ आर्थिक विकास। समझ में आ रहा है? करना मतलब आत्मनिर्भर बनना, प्रोग्रेस टुवर्ड सेल्फ रिलायंस। अब इस योजना के जो अध्यक्ष थे, उपाध्यक्ष, उपाध्यक्ष बनाए गए थे। उपाध्यक्ष कौन बने थे भाई? देखो नेहरू जी की डेथ हो गई तो उनके बदले में कौन आ गए? इंदिरा गांधी आ गई थी, तो वो तो रहेंगी अध्यक्ष। इसके उपाध्यक्ष जो बनाए गए वो बनाए गए डी आर गॉड गिल को बनाया गया। कौन बनाया गया? डी आर गॉडगिल को इसका उपाध्यक्ष बनाया गया। ठीक है, अब इस योजना में घटित क्या हुआ? इस योजना में मतलब जुलाई, हम जानते हैं ना, जे यू एल वाई, जुलाई 1969 में ये क्वेश्चन आ चुका है। 14 कमर्शियल bank का राष्ट्रीयकरण किया, नेशनलाइज bank बनाए गए। कितने बनाए गए? 14 जो वाणिज्यिक bank थे। 1969 में 14 वाणिज्यिक बैंकों का क्या किया गया? राष्ट्रीयकरण किया गया, राष्ट्रीयकरण किया गया। ठीक है, इसकी, इस, मतलब विशेषता इस पंचवर्षीय योजना की। ठीक है, अब इस पंचवर्षीय में बड़ा खतरनाक सा एक क्वेश्चन और आता है। ये मेरा क्वेश्चन नंबर वन, ये मेरा क्वेश्चन नंबर टू। वो जो क्वेश्चन आता है वो है 1974 में, ध्यान देना बेटा, मैं बहुत सटीक तुम्हें समझा रहा हूँ। 1974 में भारत ने एक बम फोड़ा था, कुछ याद आया? भारत द्वारा, भारत द्वारा भूमिगत न्यूक्लियर बम फोड़ा गया था, भूमिगत नाभिकीय परीक्षण किया गया था, नाभिकीय परीक्षण किया गया था।
नाभिकीय परीक्षण किया था। इस परीक्षण को क्या कहते थे? स्माइलिंग बुद्धा। याद है भारत का पहला परमाणु बम जब फोड़ा गया था उसको क्या नाम दिया गया था? स्माइलिंग बुद्धा। ठीक है, जो पहला बम फोड़ा गया था उसे क्या कहा गया था? स्माइलिंग बुद्धा, 1974 में। तो ये 1974, देखो समय पीरियड तो यही है 1969 टू 74। तो ये मतलब विशेषता इस पंचवर्षीय योजना की बन गई। 1974 भारत द्वारा भूमिगत नाभिकीय परीक्षण, मतलब स्माइलिंग बुद्धा। थोड़ा सा कैमरा एडजस्ट कर लें आपका क्या हम, हम्म, ओके, अब आपको क्लियर दिख रहा होगा जी हाँ, ठीक है। तो 1974 में क्या हुआ था? भारत द्वारा, देखो मेरा पेन पकड़ने की बहुत दिक्कत आती है, देखो ये नीचे जगह नहीं है तो थोड़ा मैं ऐसे लिख रहा हूँ, राइटिंग गंदी आ रही है लेकिन मैं उसको बोल रहा हूँ मुँह से तो, तो उसे तुम सुन सकते हो। तो 1974 में भारत द्वारा भूमिगत नाभिकीय परीक्षण किया गया, जिसे नाम दिया गया था स्माइलिंग बुद्धा का। समझ में आया? ओके फाइन। अब ये हो गया मतलब स्माइलिंग बुद्धा की बात। अब इसमें एक और विशेषता है, इसके लिए मुझे इसे मिटाना होगा थोड़ा सा, या एक काम करता हूँ यहाँ पे लिख देता हूँ, ये जगह दिखाई दे रही है मुझे, लगे तो सही कि भैया बहुत ज्यादा पढ़ाई की तुम लोगों ने भी, तो ये जगह जो दिखाई दे रही है ना, मैं इसमें लिख देता हूँ। इसके अंदर एक सूखा दिख रहा होगा आपको, सूखा दिख रहा है, सूखा प्रवण क्षेत्र कार्यक्रम चलाया गया, कार्यक्रम चलाया गया, इसे शॉर्ट में कहते हैं डीपीएपी, डीपीएपी, सूखा प्रवण क्षेत्र कार्यक्रम चलाया गया, जो सूखे की मार से हमें आगाह करे, पहले ही आगाह कर दे। 1973-74 टाइम है इसका, 1973-74 में सूखा प्रवण क्षेत्र कार्यक्रम डीपीएपी चलाया गया 1973-74 में। तो ये भी इसकी मतलब एक भूमिका रही, महत्वपूर्ण भूमिका। आप ध्यान रखिएगा बेटा, ये विशेषताएँ आ जाता है। सूखा प्रवण क्षेत्र कार्यक्रम किस पंचवर्षीय योजना का हिस्सा है? आप गर्व से बोलोगे हमें मालूम है, वो चौथी पंचवर्षीय योजना का हिस्सा है। देखो यार, मैं तुम्हें बहुत सारा समझा रहा हूँ, लेकिन मैं छोटे छोटे पॉइंट्स तो लिख रहा हूँ। देखो कितना छोटा सा है, 1 2 3 4, तुम आराम से याद कर सकते हो, घबराना मत इसे, ठीक है। और इस पंचवर्षीय योजना का एक आखिरी हिस्सा, यहां जगह दिख रही है तो भैया मैं यहां लिख देता हूं, वो था इसी पंचवर्षीय योजना से प्रथम परिवार नियोजन कार्यक्रम लागू किए गए। अगर आता है परिवार नियोजन कार्यक्रम कब से चलाए गए, तो ये चौथी पंचवर्षीय योजना इसमें आ जाती है। तो ये हो गया आपका फोर्थ फाइव ईयर प्लान। स्थिरता के साथ आर्थिक विकास, उपाध्यक्ष डी आर गाडगिल। जुलाई में राष्ट्रीयकरण हुआ चौदह वाणिज्यिक बैंकों का इसी पंचवर्षीय योजना में। चौहत्तर में भारत में परमाणु परीक्षण किया, स्माइलिंग बुद्धा के नाम से जाना जाता है। सूखा प्रवण क्षेत्र कार्यक्रम बना डीपीएपी तिहत्तर चौहत्तर में, और इसमें परिवार नियोजन कार्यक्रम की शुरुआत की गई। क्लियर हो गया? अब हम इसको मिटा के हम आते हैं पांचवी पंचवर्षीय योजना में। इससे बाहर कुछ नहीं जाना, मैंने तुम्हें मॉडल बता दिया, धन बता दिया, कितना निवेश हुआ, कितनी वृद्धि दर निश्चित की गई, सब कुछ तो बता दिया। इससे बाहर अब क्या जाएगा बेटा, है ना? तो आप बस थोड़ा थोड़ा पॉइंट याद करना, जब तुम्हारे सामने ऑप्शन आएंगे ना एग्जाम में, आराम से टिक लगा लोगे। ठीक है बेटा, ओके। सो अब हम आते हैं चौथे के बाद कौन सी पंचवर्षीय योजना आती है, क्या बता? पांचवी। वेरी गुड, इतना डिफिकल्ट आंसर बता दिया तुमने कि चौथे के बाद पांचवी पंचवर्षीय योजना आती है, तो ये तो तुम फट्टे से याद कर लोगे यार, ये तो उससे भी इजी है। <laughs> ओके फाइन। सो अब हम बात करते हैं पांचवी पंचवर्षीय योजना की। पांचवी पंचवर्षीय, अब ये बदल गया, अब वो कब से होगी भाई? ये 74 से जब खत्म हो गई तो अब वो 74 से पांच साल 79 तक के लिए लागू होगी। होगी नहीं होगी? होगी। तो चलिए सही मिटा देते हैं। अब आती है पांचवी पंचवर्षीय योजना की बात, फिफ्थ five year plan. समय मैंने आपको बता ही दिया, 74 टू 79, ये था इसका समय काल। तो इसके लिए हमें पहले देखना है इसका मॉडल किस मॉडल पे ये आधारित थी। पांचवी पंचवर्षीय योजना आधारित थी डीपी धर मॉडल पर आधारित थी। मैं हर का मॉडल लिखा रहा हूं, पिछली बार क्वेश्चन आ चुका है मॉडल से बेटा, महिला पर्यवेक्षक में भी आ चुका है, s.i. में भी आ जाता है और psc में भी आ जाता है। तो मैं पहले मॉडल लिखा रहा हूं। अब इसमें कितना खर्चा सोचा, निवेश प्रस्तावित, प्रस्तावित किया, कितना खर्चे की बात की थी, इसमें की थी सैंतीस हजार दो सौ पचास करोड़ रुपए। ठीक है, और वास्तविक कितना हुआ रियल में, वास्तविक वास्तविक निवेश कितना हुआ? तीन thirty nine thousand four hundred twenty six crore rupees. तो दोनों में जमीन आसमान का अंतर, मतलब जो सोचा उससे ज्यादा निकल गया पांचवी पंचवर्षीय योजना। इसमें जो टारगेट सोचा था, लक्षित टारगेट था, सोचा, मैं सोचा लिख देता हूं, सोचा था चार दशमलव चार प्रतिशत विकास दर, मतलब ग्रोथ रेट जीआर, विकास दर। और हमने पाया कितना? पाया, टारगेट पाया, कितना पाया? चार दशमलव आठ तीन। मैं ऐसे लिख देता हूं, चार दशमलव आठ तीन पाया। मतलब भैया जो सोचा उससे ज्यादा पाया, यानी ये पंचवर्षीय योजना क्या हुई? सफल पंचवर्षीय योजना हुई, हुई नहीं हुई? अब इसमें किस प्राथमिक क्षेत्र पर ध्यान दिया गया, ये नोट्स बना लो। मैं तुम्हें पहले तो साधारण इसकी सारा इंट्रोडक्शन दे देता हूं, इसके नोट्स बना लो बेटा। प्राथमिकता क्या दी गई? प्राथमिकता किस चीज पर दी गई? प्राथमिकता दी गई जन स्वास्थ्य और समाज कल्याण पे, कल्याण पे, जन स्वास्थ्य और समाज कल्याण पे। ये ध्यान रखना। अगर पूछता है कि किस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था, प्राथमिक क्षेत्र उद्देश्य था जन स्वास्थ्य और समाज कल्याण, आप आराम से बता दोगे वो थी पांचवी पंचवर्षीय योजना। अब इस पांचवी पंचवर्षीय योजना में हुआ क्या, अब हम उसकी चर्चा करेंगे। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? पहले तो हो गया हमारा ये, अब पांच पंचवर्षीय योजना में हुआ क्या, तो बहुत अच्छे से बता दूं। इसमें इमरजेंसी भी लगी, शुरू हो गई थी पिचहत्तर की इमरजेंसी, बहुत कुछ घटना घटित हुई, बहुत कुछ। उसके लिए मुझे पहले मिटाना जरूरी है। इस पंचवर्षीय योजना में बहुत घटनाएं घटी, जो क्वेश्चंस आ सकते हैं वो क्या क्या थी। देखो तुम्हारे में क्वेश्चन आया था, इसका उद्देश्य ध्यान तो दिया गया था अपना किस पे, स्वास्थ्य पे, लेकिन इसका मुख्य उद्देश्य क्या था, ये क्वेश्चन आ चुका है, पेपर उठा के देख लेना, psc का भी, psc में भी आ चुका है, तो क्वेश्चन तो रिपीट कहीं पे भी हो सकता है। तो इसका उद्देश्य था पांचवी का, बच्चे कंफ्यूज होते हैं छठवीं का था या पांचवी का था, तो पांचवी का उद्देश्य था गरीबी उन्मूलन, उन गरीबी हटाओ मतलब गरीबी उन्मूलन के साथ आत्मनिर्भरता, गरीबी उन्मूलन के साथ आत्मनिर्भरता प्राप्त करना, ये उसका मुख्य उद्देश्य था। अब ध्यान रखना, ये चल रही थी बड़े आराम से, लेकिन 1978 की बात है, जनता सरकार, हम कहते हैं ना पहले गैर कांग्रेसी नेता मोरारजी देसाई 77 में बने, तो जनता सरकार सत्ता में आ गई, जनता सरकार सत्ता में आ गई। इसी समय इंदिरा गांधी की इमरजेंसी से सब परेशान हो गए थे, महँगाई बढ़ गई, तेल की कीमतें बढ़ गई, तो स-, मतलब जो जनता थी ना, उन्होंने सरकार पलट दी। तो जनता सरकार सत्ता में आ गई और उन्होंने 1978 में ये योजना बंद कर दी। चलनी कब तक थी? 79 तक चलनी थी, लेकिन सत्ता में आई, उन्होंने कहा हम अपने हिसाब से चलाएँगे, उन्होंने ये योजना को बंद कर दिया। मेरी बात समझ में आ रही है? तो ये जो योजना थी, मैंने बताया था डीपी धर मॉडल पे आधारित थी। तुम्हारे में क्वेश्चन आया था, देखो ये बंद कर दिया, क्वेश्चन नंबर 1 बनता है इसमें। अगर हम देखें कि मैंने कल भी शॉर्ट ट्रिक में बताया था अपने प्रीवियस लेक्चर में, 1974 में न्यूनतम मिनिमम नीड्स प्रोग्राम, जिसे कहते हैं न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम, न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम चलाया गया, शुरुआत की गई। ध्यान रखना, क्वेश्चन आता है कि भैया किस पंचवर्षीय योजना की देन है न्यूनतम आवश्यकता कार्य, मतलब कि हर व्यक्ति की न्यूनतम न्यूनतम जो आवश्यकता है उसकी पूर्ति करी जाए। किस पंचवर्षीय योजना का था? पांचवी पंचवर्षीय योजना का था। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? इसके साथ मैं पूरा लिख देता हूँ जो क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन नंबर 2 एक और बनेगा। क्वेश्चन बनता है 2 अक्टूबर 1975, 2 अक्टूबर 1975, ठीक है, को क्षेत्रीय, क्षेत्रीय ग्रामीण, क्षेत्रीय ग्रामीण bank स्थापना हुई। ध्यान रखना, दूसरी विशेषता, पहली उन्नीस सौ चौहत्तर में न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम और उसमें 2 अक्टूबर 1975 में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना की गई। क्वेश्चन नंबर 3 एक और बनता है इस पंचवर्षीय, तो, तो हाईलाइट करो क्वेश्चंस को। 1977 और 78 में खाद्य के बदले, खाद्य के बदले मतलब काम के बदले अनाज कार्यक्रम चलाया गया। काम के बदले अनाज, इसे हम खाद्य भी कह सकते हैं, अनाज कार्यक्रम चलाया गया। समझ में आ रहा है? देखो पहला क्वेश्चन 78 में ये बंद हो गई, 74 में न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम चलाया गया। दूसरा 2 अक्टूबर, सेकेंड अक्टूबर 1975 को क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना, याद आता है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना से हुई है? पांचवी पंचवर्षीय योजना, ठीक है। तीसरा 1977-78 में काम के बदले अनाज कार्यक्रम सुना होगा, खाद के बदले अनाज कार्यक्रम चलाया गया। एक क्वेश्चन और बन सकता है, उसके लिए मुझे जगह ढूंढनी पड़ेगी पूरे बोर्ड पर, ये जगह बेटर है, यहां दिख, मैं लिख दूं तो समझ जाओगे। लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4 डाल दूं। क्वेश्चन बनता है, केंद्र सरकार ने 1977 और 78 में, केंद्र सरकार ने 1977-78 में राजस्थान राज्य में, दिखाई दे रहा होगा नहीं दिख रहा होगा तो मैं कैमरा नीचे कर दूंगा, राजस्थान राज्य में, ये राजस्थान राज्य में 1977 में केंद्र सरकार ने राजस्थान राज्य में अंत्योदय योजना शुरुआत की गई। क्वेश्चन आया था अंत्योदय योजना की शुरुआत कब से हुई है और कहां से हुई है, तो 77-78 में हुई और किस राज्य से हुई? राजस्थान राज्य से हुई। तो ये सारे क्वेश्चन बनते हैं हमारे इस पंचवर्षीय योजना में, फाइव ईयर प्लान में 1977-78 में राजस्थान राज्य से अंत्योदय योजना की शुरुआत की गई, ठीक है। अब जब इन्होंने ये बंद कर दी थी ना, एक टॉपिक थोड़ा सा और है, जब इन्होंने बंद कर दी थी तब इन्होंने किया क्या, जनता सरकार ने, इन्होंने अनवरत योजना चलाई, इसे हम रोलिंग प्लान कहते हैं, अनवरत योजना। ये क्वेश्चन समझ में आ गया बेटा, एक एक चीज समझा रहा हूं, इनको मिटा दूं। अब हम करते हैं, इन्होंने बंद करने के बाद क्या गुल खिलाए वो जरा जान लें हम, तो इसे मिटा देते थोड़ा सा। मैं आप लोगों को पूरे दिल से पढ़ा रहा हूं, कोई क्वेश्चन ना छूटे। मैं कोई प्रोफेशनलिज्म नहीं पढ़ा रहा हूं कि मतलब मेरा कोई स्वार्थ छुपा है, एक एक क्वेश्चन हाईलाइट कर रहा हूं जिससे तुम समझ सको, कोई चीज बाहर ना जाए बेटा। और मुझे तुम्हारे फीडबैक कमेंट जरूर देते रहो, कमेंट्स करते रहो, तुम्हें समझ में आ रहा है तो मेरा मोटिवेशन बढ़ेगा, मैं तुम्हें और अच्छा दूंगा, बेस्ट से बेस्ट दूंगा, ठीक है ना। सब्सक्राइब करो मुझे, है ना, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो। दिल्ली की फैकल्टी भी तुम्हें कोई नहीं देगी। मैंने दिल्ली में 3 साल पढ़ाया है, 3 ईयर दृष्टि कोचिंग में पढ़ाया है मैंने, समझ में आ रहा है। तो तुम्हें दिल्ली कोचिंग सब मैं बता रहा हूं, मैं तुम्हें एक निचोड़ दे रहा हूं, लेकिन तुम मुझे फीडबैक दो अपना, ठीक है। सब्सक्राइब करो तो मैं तुम्हें बेटर से बेटर पढ़ाने की कोशिश करूंगा। तो अब हम बात करते हैं अनवरत योजना की। अनवरत योजना की। अनवरत जो योजना थी उसकी शुरुआत पांचवी पंचवर्षीय योजना जब बीच में ही खत्म कर दी गई थी तब की गई थी। इसे हम क्या कहते हैं? रोलिंग प्लान। ये दो साल का था, बड़ा अच्छा प्लान था वैसे अगर हम देखें तो बड़ा सही तरीके का प्लान था। इसमें क्या था, हम पांच साल तक इंतजार करते थे किसी भी पंचवर्षीय योजना के फेल होने का, वो फेल होगी या पास होगी। हमने पॉलिसी बना दी, निवेश कर दिया, ठीक है। अब पांच साल बाद रिजल्ट आएंगे कि वो पास हुई या फेल हुई। लेकिन अनवरत योजना कहीं बहुत हद तक सही थी। इसमें क्या है, हर साल के अंत में कोई भी स्कीम जो चलाई जा रही है उसका इवैल्यूएशन करो, अगर कुछ कमी है तो उसे पांच साल खत्म होने पे पूरी तरीके फेल होने से पहले रोक लो और उसे सुधार लो। यह कहलाती है अनवरत योजना, रोलिंग प्लान। अब इसमें क्या-क्या घटित हुआ और किस प्रकार क्वेश्चन बन सकते हैं ये मैं तुम्हें अब बताता हूं। मेरी बात समझ में आ रही नहीं आ रही है? ओके, तो रोलिंग प्लान में अगर हम देखें तो ये शुरुआत हु-, शुरू हुआ था एक अप्रैल नाइनटीन सेवेंटी एट से, फर्स्ट अप्रैल से ही होगा भैया, वो खत्म कर दी थी ना हमने, तब से शुरू हुआ था। इसका प्रतिपादन किया था गुन्नार, इसे बनाया किसने था? प्रतिपादन किया था गुन्नार मिर्डल ने, गुन्नार मिर्डल ने, ठीक है। इसका जो रोलिंग अनवरत योजना थी ये बनाई गई थी गुन्नार मिर्डल के द्वारा। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? और इसके जो योजना के मतलब आयोग के जो उपाध्यक्ष थे वो कौन थे? डीटी लकड़वाला। इसके उपाध्यक्ष कौन थे? डीटी लकड़ावाला इसके उपाध्यक्ष थे। ध्यान रखना, पांचवी योजना के दौरान जो आयोग के उपाध्यक्ष थे वो कौन थे? प्रोफेसर डीटी लकड़ावाला उपाध्यक्ष। तुम कंफ्यूज नहीं होगे, ठीक है, मैंने यहां लिख दिया। अब इसमें क्या-क्या शुरुआत हुई? इसमें शुरुआत हुई, इसकी विशेषता, पहली विशेषता यहीं लिख देते हैं। पहला क्वेश्चन, नाइनटीन सेवेंटी नाइन में ग्रामीण ट्राइसेम चलाया गया। ट्राइसेम, मैं फुल फॉर्म बता दूंगा, आप नोट कर लो। नाइनटीन सेवेंटी नाइन में इस पंचवर्षीय योजना में मतलब जो अनवरत योजना क्या चलाया गया? ट्राइसेम। ट्राइसेम का फुल फॉर्म होती है स्वरोजगार प्रशिक्षण कार्यक्रम। मेरी बात समझ में आ रहा है? स्वरोजगार प्रशिक्षण कार्यक्रम, ये क्वेश्चन बन सकता है। कब चलाया गया ट्राइसेम? नाइनटीन सेवेंटी नाइन। किस पंचवर्षीय योजना में? पांचवी, मतलब अनवरत योजना। ओके, फिर एक और क्वेश्चन बनता है, क्वेश्चन नंबर टू, याद रखना ये 1999 जब चलाई गई थी ना स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार, मतलब जो योजना चलाई, चलाई गई थी, तो इस ट्राइसेम को 1999 में, 1999 में जो स्वर्ण जयंती चलाई गई थी ना, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, ग्राम स्वरोजगार, स्वरोजगार योजना चलाई गई थी ना, तो ट्राइसेम को इसी में शामिल कर लिया गया था। मेरी बात समझ में आ रही है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये बात है कि दो बार छठी योजना की शुरुआत हुई। पहली तो जनता सरकार द्वारा मैं कह सकता हूं 1978 से 83, और जब इनकी सरकार गिर गई तो फिर छठी पंचवर्षीय योजना शुरू हुई 1980 से। तो इस वीडियो लेक्चर में मैंने तीसरी, चौथी, पांचवी बनाई। इसके दो ये बहुत महत्वपूर्ण है। पांचवी को तो मैंने बता दिए थे, ये बंद हो गई, ये शुरू हुई जो इमरजेंसी लगी उसमें शुरुआत हुई। तो ये क्वेश्चन जरूर याद कर लेना। और प्लीज मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूं, तुम्हें समझ में आ रहा होगा लेक्चर देखे एक चीज मैं बिंदु हाईलाइट कर रहा हूं, तो आप हमें सब्सक्राइब जरूर करो और कमेंट जरूर करो। जो चीज समझ में नहीं आ रही है कमेंट करो, सब्सक्राइब करो, मैं तुमसे डायरेक्ट टच हूं, मैं आ जाऊंगा। और ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इस पे मुझे अपना नाम लिख के भेज दो तो मैं डायरेक्ट ऑडियो लेक्चर भी भेजता रहूंगा। हम हमेशा जुड़े रहेंगे, नेट रहे या ना रहे। चलिए तो आगे मैं ऑडियो लेक्चर भेजने वाला हूं जिसमें छठी, सातवीं और आठवीं पंचवर्षीय योजना रहेगी। धन्यवाद।